राम राम सभी साथियों को। क्या आपको पता है बिना बेले भी आलू के पराठे बन सकते हैं? कहीं आपको हँसी तो नहीं आ रही? आलू धो के कुछ मटर डाल के, थोड़ा सा पानी लगा के, एक चम्मच नमक डाल के कुकर का ढक्कन लगा लें। गैस पर दो सीटी लगा लें। इतना उबालें कि आलू फटे नहीं। आलू को नुकाकर आलू मैसर से मैश कर लें। इसी तरह मटर को भी नुकाकर मटर को भी आलू मैसर से मैश कर लें। दो प्याज, एक अदरक, तीन मिर्च को चॉप कर लें अच्छे से। अच्छे से बारीक कर लें। अब इन्हें आलू में मिलाएँ। थोड़ी सी सौंफ को कूट के इनको भी डाल दें। चुटकी भर हींग, दो चम्मच धनिया, आधी चम्मच गरम मसाला, दो चम्मच नमक, दो चम्मच मिर्च, थोड़ा सा धनिया मिला के आलू को मिला लेंगे। थोड़ी सी मेथी को बारीक काट लें। आटे में डाल दें। थोड़ा सा रिफाइन, नमक और स्वाद अनुसार मिर्च, नमक डाल के गूंद लें। आलू के पराठे का आटा इतना ढीला गूंदे कि उंगली घुस जाए। रोटी जितनी लोई को कटोरी बना लें, जैसे मैं बना रही हूँ प्रेस करके ऐसी अंगूठे से। जितनी कटोरी है उतने ही आलू भरें अंदर तक। फिर इसको जैसे मैं कर रही हूँ वैसी करें, हाथों से प्रेस कर करके। को बंद करके अब इसको बेल लेंगे। बेलना बता रही हूँ कैसे बेलेंगे। हाथ को स्प्रेस करके धीरे धीरे ऐसी बेलेंगे, बिना बेले ही हाथों से बन जाएगी। देखो आलू का पराठा बनके तैयार हो गया है। तवा में थोड़ा सा रिफाइन लगा के तब पराठा डालेंगे। एक तरफ़ सेकने पर ही पलटेंगे। मीडियम आंच में ही सेकेंगे। हल्के हाथों से रिफाइंड लगाएँगे। अब फूलने देंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें।